यह भी मेरे लिए एक वो मिस्ट्री सही है कि मुझा बदनाम करके मेरेजोनी को मिलेगा किराए उन्होंने का भी ऑफराइशन भी ने दिया कि आप एंडोश्मेंट के ले किसी लेकिसी लेकिन हमने काम किया कोई अगरिमेंट उन्हों में साइन परसे किया ही लेकिन वेजिशन लेकर था उसमें मेरे साइन फॉर्ट की वज नकली साइन करके मुझे डारेक्टर सुछ से मिकाला लिया तो आपको क्लिरी इसक्शन दे दिया है कि अन्हों मिहिर दीवाकों को हटाना है हिँ जब यह सारे डिकड़ीघ और सारे मेना हुधक्मिंट जब आने मेरे से कुछ बात की और उसके भाग से चीजे अलग डिरिक्सन में है ये अमेरे को लेकिन लिगली जाने से वह परपस नहीं है कि लिगली जाएंगे तुम्के पास उपने इनफ एट्रोस नहीं है मैंने उनको सब कुस बिखाया यह कर दिया आठी के ज्यावते है यह तो इसको बात नहीं ज़्ड हो जैसा होगा बताते हुए वहां पर मुझे पता चला कि MS धौनी की टीम इंपे प्रेसर बना रही है कि यह केस रेजिस्टर पर एमेस धौनी की टीम तो न्यूज एटिन देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है इन दिनों चर्चा में है महिंदर सिंग धौनी जी अभारतिया टीम के पुर्व कप्तान एक बड़े दिकच के लाड़ी महिंदर सिंग धौनी ने एक मामला दर्च कराया है रांची में आरका स्पोर्ट्स मेनेजमेंट के खिलाफ महिंदर दिवाकर है उस कंपनी के डारेक्टर और ये कहा है कि उनको पंदरा करोड या से जादा का नुकसान हुआ है उनके साथ फ्रॉड हुआ है तमाम पर रंजी कर्केटर रह चुके हैं महिंदर सिंग धौनी के दोस्त भी है उनके साथ अंडर नाइन क्रिट खेल चुके हैं तो तमाम जो आरोप महिंदर सिंग धौनी ने लगाए है रांची कोट में मामला भी दर्च कराया है आज वो सचाई जानने के लिए क्या उनका कहना हैं हमारे साथ मौजुद है मिची स्वागत आपका बहुत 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 दर्लेवाद में महिंदर सिंग धौनी कह रहे हैं कि आपकी कंपनी ने पंदरा क्रोड से जादा का धोका धड़ी की है उनको नुकसान पहुंचाया है और रांची में विभिन धराओं के अं वी तमाम एलिगेशन है आखिर ऐसा क्या हो गया पंदरा क्रोड का नुफसान महिंदर सिंग धोनी को जी सबसे पहले तो मैं यह कहना जाओंगा कि मैं तो मेडिया के थ्रू जो आया जो खबर आया मैं वो देखके बिलकुल लेई आज्टर शक्रत हो गया यह चीजे आई कह से और यह जितने भी आरोप लगाए हैं जो मैंने मीडिया के त्रू देखा हैं यह सारे बिल्कुल बेबुनियाद है जूट है इनमें कोई कोई सच्चाई नहीं है यह सिर्फ कीजिये ऐसे हैं कि मुझे बदराम करने के लिए और मेरा मेरा जो समाजिक नुक्सान करने के हैं दिगज हैं बारती क्रिकेट के तो वो पोर्ट उनको जाना पड़ा वो कह रहे हैं अपने इसमें के आपकी कंपनी ने उनके साथ दोखा धड़ी की है 15 क्रोड पे की कुछ समझाता था स्पोर्ट से क्रिकेट अगैडमी खोलने का जी मैं MS भोने को बहुत पहले से जानता हूं लगभब 26-27 साल हो गया हूंगे उनको जानते हुए हमने अटर-90 टिकेट साथ ही केला उसके बाद फिर मैं अटर-90 इंडिया वर्ल्ड कप भी में था जब हम वर्ल्ड कप जीते थे 2000 में सिलंका में जिसे कफ्तार मुहमद क्या थे उसके बाद रंजी ट्रॉफी भी साथ के लिए है और साथ खेलना एक अलब होता है जब तक हम जारकांट के लिए खेल रहे थे तो हम लोग पार्टनर ही हुआ करते थे तो कोई टीमेट नहीं बिलकुल करीवी दोस्त वाला था हमारा उसके बाद फिर क्रिकेट में फिर पूलना है उससे पहले मैं अपनी क्रिकेट अकाडमी चला रहा था दो सेंटर चला रहे थे तो उसके बाद कुछ मेरे ठूई टील आई थी कि जी में फोनी क्रिकेट अकाडमी फोल सकते हैं कि यह यहां रोकूंगा यह शुरुआत हुई 2017 से आप कह रहे हैं प्रपोजल तो उनके तो उनके जो करेंगे और डील वैलू काफी बड़ा था दस बारा करोर का कुछ दील सा एक्जैक्ट्री मैं वह एग्रिमेंट मेरे पास है मैं शेर भी कर दोगा तो उस डील में से क्रिकेट एकाड़मी का कंडिशन था तो उनको लगा कि आसायद आप मेरे पर भरोसा दिखाया और लगी आप उसको चला लो तो वहां से यह 207 की वाद सोलन सतना की वाद आप कह रहे रहे हैं जी 17 बार तो जो से चलेंगी कुछ तो डॉक्मेंट डॉक्मेंट उसमें मैं बताता हूं आपको क्यूंकि दुबई में डील हो रही थी तो वह क्लाइंट में मुझे डिमांड किया कि आप अपको कि लिए डील करेंगे चाहे एकडमी खुलेंगे तो मुझे एक और चाहिए होगा एमेज़ भॉनी से वेलिडेट करने के लिए आप परसन हैं जिसे हम बात कर सकते हैं यह नहीं कर सकते हैं पर में एक ट्रीकर तो मेरे नाम पर इसू किया था कि आप मधेज़ भॉनी क्रिकेड अकैडमी चला सकते हैं उसके बाद उसके बाद मेडिया में आ गया मेडिया में वह लुगा गया होगे इंडिया से बहुत सरे लोगों ने अप्रोच किया कि मुझे एकाडमी धोलना है तो फिर ओस इंडिया में भी चलने लगा तो फिर मैंने उनको बोले कि ये चीज़ें बड़ी होगी और मेरा टार्गेट्स है कि मैं कुझे सो एकाडमी करनी है लॉंग रन में तो मैं लेकि एक अंडरस्टैंडिंग अपने बीच में होनी जी तो मैंने उनको बहुत बास तक कि मुझे अग्रेमेंट आप दे जी जाया जाय कि भी वाइल कि धी आप नहीं कर पार होगे आपकी ताम यो कैन्लेम ठींग तो मैंने लाग्रमेंट बेंको सुथा तो मैंने फिल्या मैं mail किया फिर मैंने follow up किया लेकिन कोई agreement sign ही नहीं हुआ है आज तर acredmi ने कर रहा हूं endorsement की नहीं बात कर रहा हूं endorsement में तो मेरे पस authorization भी नहीं था उन्होंने कभी authorization भी नहीं दिया कि आप endorsement के लिए किसे लेकिन मैंने कम से कम इनको 100 करोर से जाधा का business दिया है अपने जो 45 साल का जो 10 एर था 100 करोर से जाधा business endorsement में दिया है लेकिन बीना agreement का और बीना authorization ने तो आप कह रहे हैं कि आप MS Dhoni के लिए endorsement deal आते थे और Dhoni endorsement करते थे तो mutual पर ही सब कुछ चल रहा था कागिश में कुछ नहीं था या आप कह रहे हैं विल्कुल क्यूंकि मैंने उनको बहुत बार बोला और even school खुला MS Dhoni Global School खुला उसका भी agreement मैंने दिया कि आप sign कर दो तो आप यह कह रहे हैं कि जो आप मैं समझना चाहता हूं बड़े सिंपल सी तीज है आपके पास कोई एड लेके आया कि हम MS Dhoni से इन्हों ने बोले कि आपके पास कोई डील आएगा तो मुझे आप वर्टसप करने हैं कर लेना तो मैं आपको कुछ चीज़े होगा तो अगर उपर निचे है जो करदिशन होते हैं कितने जो भी उसके टेकनिकल चीज़े होती हैं और वहां से वो करते थे फिर हम लोग कंपनी के साथ जो साइन होता था त्राइप आटी एगरिमेंट इसमें मैं साइन करता था झाचिज़े और उसके पीछे धोनी और मेरा और मेरी कंपनी का तो ये जो आपको मामला सामने आया है कि धोनी को आखिर कोर्ट क्यों जाना पड़ा वो जो अकैडमी की बात कर रहे हैं कि पंद्रा कोर्ट का उनको नुक्सान हुआ आप पे अच्छे दोस्त किठा के लिए तो आपके ही दोस्त को कोर्ट जाना पड़ा आपके खिलाब मैं आपको बताता हूं कि एक कंपणी है नियोप ग्लोबल उपज वर्दक के नाम से एक फर्टिलाइजर कंपणी है जिसके लिए इंडोर्श्मेंट के लिए मेरे पास दील आया था मैंने एमेज़ोनी को बताया और अग्री हो गया क्योंकि वह स्टार्ट अप कंपणी थी और वह एक्विटी पे उसकी डील रिए तो उसमें किया एक कंपणी ने मुझे भी अटाच किया इंगेज किया और मुझे दिया तो यह सब चीजें ठीक चल रही थी तो मुझे दो हजार बाइस एप्रिल या में का बात है मुझे आरोसी से एक मेल आये कि आपको डिरेक्टर्शिप से हटा दिया गया है तो मैंने तो मैंने आपने CS को बोले कि आप जब चेक करें कि क्या हुआ है तो उन्होंने जो डॉक अधिनेशनलेक्टर था उसमें मेरे साइन फॉर्ट की वज़ने करके मुझे डारेक्टर्शिप से निकाला लिया तो तो आरोसी से वो डॉक्मेंट्स निकल गया है वो डॉक्मेंट्स मैंने MS धोनी को मैं भेज़ दिया कि मेरे साथ यह हुआ है और जो AGM हुआ था उस कंप तो आप यह कह रहें कि अचानक से उनको आपको जो आप बता रहें कंपनी वहां से आपको हटा दिया गया आपने तो वाटसएप किये और इस पर्टिकुलर मैस केस की बात करूँगा कि आपकी कंपनी जो आरका स्पोर्ट्स है उसका और अपने 15 करोड का जो नुकसान वो बता रही है तो वह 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 क्या कोई कागज में कभी नहीं वही आपके पास कोई लेटर नहीं था और जो बाकी जो एंदवाद की बात करें जो सिर्फ एक सिंगल डॉकुमेंट है पूरे अकाडमी चलाने के लिए और गलोबल अकाडमी चलाने के लिए मेरे पस जो डॉकुमेंट है आप देख सकते हैं यह मेस होनी के लेटर रिट पर है और नीचे मेस होनी काहीं है मेस होनी जो अटोग्राफ करते हैं वो अलग साइन होते हैं जो डॉकुमेंट में साइन करते हैं तो यह उनका और पूरे सब कुछ के लिए मेरे पास सिर्फ एक सिंगल पेज का एक यह पेपर है और यह पेपर मैं आपको भेज भी दूँगा तो आप उसको पढ़ भी सबत को एक पेज आप दिखा रहा है मुझे इसके कोडिंग कितने एक खोलनी अकैडमी खोलनी थी और जो पंदरा क्रोड का नुकसान आखिर वो कह रही है वो फिर ऐसा देखे बड़े खिलाडिया हो अगर पंदरा क्रोड कह रही है या उनके पास भी डॉकुमेंट होंगे तो यह दिक्कत शुरू कहां से हुई कितने एकैडमी खोलनी थी कहां पर एकैडमी हैं अभी चल रही हैं मैंने उनको जो हमारी बात होई थी तो मैंने उनको बोला था कि हमें सौव एकैडमी खोलने हैं और हम 50 पहुच चुके थे साइन करके ऑन पेपर पचास पे चल गया पहुच गया थे और 15 से 20 एकैडमी ऑपरेशनल हो गई थी तो सौव एकैडमी मुझे खोलना इसलिए था कि जो 15-20 एकैडमी जो पहले चल रही थी तो यहां पर यह एकैडमी प्रॉफिट पे नहीं थी क्योंकि हमको पैसा इंवेस्ट करना पढ़ना था हर चीजों में मार् प्रॉटेबल हो जाएगी और मेरा टारगेट था कि मैं सौव एकैडमी इंडिया में फिर खोलूँगा और उसके बाद फिर अच्छा इंडिया के बाहर भी एकैडमी खुली सिंगापूर में खुली डूबई में खुली आपके कतर में खुली इंडिया में आप लगा ले तो आपके अमरित सर, स्रीनगर, लखनौव, दिल्ली, कानपूर, फिर इंडौर, साउथ में फिर आपको अहमदाबाद था, हैदराबाद था, आपको 36 गड़ में था, बहुत सारी जग आएकैडमी आपरेशनल हो गए थी, तो यह चीज़े जब आई कि, अभी 15 करोर की बात करने हैं, कि 15 करोर का लॉफ हो है, तो तो अकैडमी आगा प्रॉटिबल होती, क्योंकि मैं इनको टाइम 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 प्रॉफिट आइम लॉस का स्टेटमेंट भी मैं शेयर करता था, कितनी एकैडमी खुली, एकैडमी से यह रेविनिव आया, यह हमारे एक्सपेंसेज हैं, यह प्रॉफिट है, यह लॉस है, 2017 में पहला साइम हुआ, 18-19, तीन साल, और उसके बाद कोविट का पीरेड आया, जी, दो साल कोविट का पीरेड आया, और इस कोविट के पीरेड में इन लोग का एक्सपेक्टेशन हमको मुझे पता नहीं था, और इस बीच में ऐसा नहीं कि मैंने पैसे नहीं दिया दूता है, मैं जोने को क्रिकेट अकाडमी के नाम पर, हमने एक करोड़ रुपया से ज मेरे कंपनी से 50 लाग गया है, और 50 लाग जो गया है और डारेक्टी एक पार्टनर ने उनको पे किया है, जी, तो आप केरेंगे, अभी जो, अभी जो, अभी अभी पीशे, वो मिशे, अहमदाबाद और तमिलाडू के यहां पर केस की बात चल रही थी, तो मैं वो भी आप ही चल रही थी, और उन्होंने अभी मेरे पे एक केस किया है, और जो तमिलाडू में जो हुआ है, वो है में स्टोरी बता देता हूँ, आप लोगो पता चल जाए क्यों चीज़ें क्या है, जब 16-17 से ही प्लान था कि स्कूल खोलना है, उनके पास 40 एकर का लैंड है, राची में जहांपे आजकल आप सुनते हैं की वो फार्मिंग करते हैं, खैती करते हैं, उस लैंड को हुँना क्या हम कोई स्कूल या स्पूर्ट ष्पूल प्लान कर सकते हैं, तो मैंने बोलागे कि मैं पैसा इंवेस्ट एक रूप रहें करूंगा, इंवेस्टर लेके आओ, यू को आप स्टैब्लिश करो में ठीक है तो उसमें हमने काफी सारी एंगेज की ताकि हमें एक्चुली और टीम जाके राची में रिसर्च भी की 15 दिन रहेंक है सारा कुछ गरते हुंने रिपोर्ट भी दिया और रिपोर्ट भी मैंने इनको दिया है और उसके बात फिर उसी कर हैं कि लोग के अंगेलोर के वी ऍसके हैं हम लोग कर सकते हैं कि क्रिकेट के यह हैं हम लोग स्कूल का कर रहा है सारे खंडिसर स्ब कुछ होते हो गया सब कुछ फाइनल वोग्या मैंने इनको दे दिया ऊप्रूवल के लिए कि मुझे मिलना है ताकि मुझे समझ में आए कि मैं आपको मिलना ही चाहिए कि यह आ रहा है बड़ा प्रजेक्ट आ रहा है तो आपको मिलना ही चाहिए तो 2019 में यहाँ पे दिली में थे मदा पार हूं एक शूट था मास्टर कार्ड का शूट था दिली में अब आजे यहां सामने-सामने बात की हो जाएगी सामने-सामने पीट भी साइन कर लेंगे तो लोग आए बात हो गया अगरिमेंट साइन हो गया सब कुछ हो गया स्कूल का ऑथराइजेशन भी मैं ने धोनी जी को बोला कि एगरिमेंट साइन हुआ है यह ऑथराइजेशन में आपको भेज रहा हूं मुझे साइन करके देजिए उन्होंने वो चीजें नहीं दी और मै मैं भी बिलकुल ऐसा था कि हाथ हेके MS-Dhoni के सामने है सामने सारे इमेज़ेशन फोटोज रहा है फोटोज नहीं है वो एगरिमेंट के साथ MS-Dhoni का फोटो पोटो है उनके साथ फोटो है उसके बाद फिर उन्होंने बोला कि नहीं हो गया सब कुछ हो गया अब ब्रॉशर को launch किया, उन्हों photo भी circulate किया, सब कुछ हुआ, उसके बाद जब ये New Global का, जब मैं बता रहा हूं, जहां से चीज़ें थोड़ी सी बदलने लग गई, तो उसके बाद मेरे पास एक वहाँ से notice आता है, हुसूर से कि जी आपके पास authorization नहीं है, स्कूल का, आप legally, स्कूल नहीं खोल सकते हैं, आप मुझे authorization दी, उसके बाद उन्होंने पुलिस में complain कर दिया, हुसूर में, मीडिया में मैं देख रहा था है कि वहाँ से complain जो आया, मैं वहाँ कभी गया ही, ऐसी चीज़ें कुछ आ रहीती है, मैं एक चीज़ें समना चाहरा हूं कि जब agreement, आप आपने MS दोनी को मिलवाया, उनसे जिनोंने स्कूल खोलना था, और आपने का कि agreement हो गया, सब कुछ हो गया, साइन, तो फिर वो notice आपको किसली, क्योंकि दोनों पार्ट्री को भी इस तो हो गया है, इक्जैक्ट्ली, तो यही तो अभी issue यह है कि जब सब कुछ agreed है, तो यह चीज़ें कि अगर माली जी 15 करोज का मैंने तो मुझे बताओ, मैं photo करता हूँ, अगर मैंने लॉस कराया है, मैंने fraud किया, मैंने छोई किया है, तो आप उसको legally जाके, पुलिस को बताओ, legally जाओ, लेकिन legally जाने से वो purpose नहीं है, कि legally जाएंगे तो इनके पास उतने enough papers नहीं है, तो इनका purpose हो नहीं है, मुझे बदनाम क media trial उन्होंने पहले कर दिया, और legally दिखा के, उन्होंने media trial कर दिया, तो ये उनको phone करके, उनको बोला है, अच्छा, मैं उसलिए आपको बता रहता है, वो story मैं बता देता था, तो ये मुझे पता चला कि, जब वहां से मेरे पास notice आया, पुल station से कि आपको जी present होना है, इस date को, अब ठीक है जी, मैं अपने सारे document जो भी था, supportive documents लेके, जी मैं चला गया वहां पर, मैंने उनको सब कुछ दिखाया, ये कर दिया, हाँ ठीक है, जी आप जाहिए, कोई बात नहीं, जो जैसा होगा बता देते हैं, वहां पर मुझे पता चला कि MS Dhoni की team इनको प्रेसर बना रही है कि ये case register को, MS Dhoni की team, इन्होंने कभी ही नहीं मुले कि जो, जिन्होंने complain, क्यूंकि MS Dhoni ही नहीं, उनको local partner pressure करके complain करवा है, फिर मैं आगया, मैं पिछले महीने मेरे पास notice आया कि, जी आपने जो paper जमा किये थे, छे महीने पहले जी वो enough नहीं है, और MS Dhoni की team इसको validate नहीं करते हैं, तो फिर मैं मुलें ठीक है, तो मैंने उसके बाद भी और paper उनको mail पे धेज़ गया, मैं मुलें कि मेरा health अभी ठीक नहीं है, तो मैं अभी travel नहीं कर सकता, मैं थोड़ा सा जैसे होता हूं, मैं travel करता हूं, तब तक ये च परिशान करने के लिए और मुझे ये करने के लिए उन्होंने वहाँ भी F.I.R करवा दिया, आप ये कह रहे हैं कि आपको परिशान करने के लिए आपको target, आखिर ऐसा क्यों, MS Dhoni आपके दोस्त रहे हैं, वो एक बड़े क्रिकेटर रहे हैं, बिजनिस भी अची तरह समझत परिशल भी, सभी अंगल, सभी बड़े-बड़े players अपने करते हैं, तो आपको क्यों, ऐसा क्या कर रहे हैं, आपको क्यों partners तो आप छोड़ दो, मेरे employee को, मेरे employee को phone करके, वो लोगे करते हैं कि आरका sports में तुम काम करोगे, तो तुम पे legal case होगा, तुम आरका sports छोड़ दो, मैंने उस, ओ भी mail MS Dhoni को किया है, कि तुम्हारे यहां से phone आ रहा है, यह गलत बात है, मेरे employees को परिशान करने का, वो सार documents है, मुलें कि यह गलत, उसके बाद partners को phone करके, अभी पिछले एक साल से मैंने बलगी, कि मैं आरका sports academy चलाता था, मैं आरका sports academy ही चलाऊंगा, तो उसके भी मेरे चार्माच अभी centers हैं already हैं, जो मैं चला रहा हूँ अभी, तो उन partners को phone करके, इन लोग, वी लोग कहते हैं कि आरका sports के साथ आप काम मत करोंने, तो MS धोनी आप पे भी case कर देंगे, तो कुछ लोगों का मेरे पास concern मिला है, कि ऐसा-इसा mail आ रहा है, आरका sports, हम MS धोनी academy चला रहे हैं, तो आप पे case करेंगा, आप तो आरका sports के साथ काम करें, तो यह सब चीज़ें, यह ऐसी चीज़ें मुझे तो मेरे समझ से तो परे है कि वो ऐसा करने का मफसद है, तो पाइनरी रांची में जो आपके खिलाफ है मामला, उसके आपको notice भी आ चुका है, तो आप आगे क्या देखते हैं आप, और आपकी आखरी बात, नोटिस नहीं आया, मैं आपको बता देता हूं क्या है, इन्होंने केस फाइल किया है अप्टूबर में, उसकी एक हेरिंग और थी नॉमबर में, उसकी तीसरी हेरिंग थी अभी पास तारिक को, अभी तो केस फाइल नहीं हुआ है, जितना मुझे जानकारी है, इन्होंने जितना है, आगली हिरेंग इनकी है, बीस तारिक को उसके बाद अगर केस फाइल होता है, तो मेरे पस नोटिस आएगा, म मेरे पस कोई नोटिस नहीं है, मुझे मेरे पस कोई भी, ना कोर्ट से है, कहीं से कोई इंफ़र्मेशन नहीं है तो आपकी लास्ट बात कब हुई थी MS दोनी से और कुछ आपको आपने कोई समझाईश आप दोनों कठे खेले दोस्ती रही है ठीक है अगर कोई मामला बिगड़ा आप कह रहे हैं कि 15 क्रोड का लॉस वो कह रहे हैं कि हुआ है आपकी वजह से तो कोई आपकी लास्ट बात जो मेरा फॉर्ट साइन करके जो मुझे रिजाइन कराया गया वो जब मैंने डॉकुमेंट्स और वीडियो रिकॉर्डिन को भेजी थी उसके बात से मेरी बात नहीं हुआ है कि यह हो गया होगा एक साल एक साल हो गया हुआ आपकी स्टेट्मेंट पढ़ रहे थे उसमें आ अगी हुआ उल्टा आपने धोनी से पैसे लेने लिए तो जो मेरे जो पैसे बात कर रहा था तो पांच करोड नहीं 6 करोड दस या पंदर लाख रुपया जो मेरे धोनी पे निकलते हैं जो उन्होंने और मैंने मेल में उनको बोलाए तो अच्छा नहीं लगा कि धोनी इतने बड़ रिस्क्रेटर आदमी है उनके बारे में मैं जा सकता था मैं कोट भी जा सकता था मैं पूलिस के पास भी जा सकता था लेकिन मैं इसाच जानता हूँ और दूसरा की वो पब्लिक फिगर है उनके बारे में मैं बोले ना हूँ तो लोग भी बोले हैं कि आप क्या माईलेज के लिए क्या कर रहे हैं कुछ नहीं तो मैं आपने मेल या अपने मेसेजस किये कॉल आप बता रहे हैं जी बिल्कुल मेल किया है हमको मेरे पैमेंट आप रिलीज करो यह कब अपने मेल किये कौन सी कब आपने मेल किये मैं तो बहुत मैं एक नहीं किया मैं तो मैं उसके डेट अलगे लागे मैल करता हुए टो अनका कोई जवाब आता था आपकी मेल का जिए कुछ बी नेए कुछ भी नेए तो आगे क्या दिखतें अ अब जी इसelenoe VAN इसमें आगे अब तो उन्होंने कि मीडिया लेकी आ गया है अगर वो बात होती हैं आपस में बात होती हैं या फिर अब तो मेरे पास उन्होंने कोई रास्ता छोड़ा नहीं है तो मैं भी legally move कर रहा हूँ टीम मेरी काम कर रही है, इसको process कर रहे है कि चीज़ें आप कैसे करें क्योंकि जब मेरे पास सारे documents है, सब कुछ है मैं गलत हूँ तो court को decide करने दिजे अगर मैं गलत हूँ, तो court को decide करने दिजे कि मीर दिवा करने गलत किया है, जो साजा court देजी मैं बिल्कुल ready हूँ लेकिन ये media से public जो trial कर दिए, इसमें परिशाने उमेज जी क्या हुए है, कि परिशाने सिर्फ मेरी नहीं हुए मेरे से connected जितने लोग है, मेरे घर वाले, मेरे दोस्त यार, मेरे business partners, मेरे जितने भी लोग connected है, उनको समाज में बहुत सारा जबाब देना पड़ रहा है इसके वज़े से तो आप क्या करेंगे, देखें, वो अलड़ी जा चुके हैं, आप क्या उनके खिलाफ करेंगे, कि media trial तो एक अलग चीज होगी, लेकिन जो document है, जो हम लोग जाेंगे कि जो हमारा उनों में झुक्सान कराया है, उसके लिए जाएगे, हम पोट जाएगे, बिलकुल हमको भरत के जुरिस्री नयाएं पे भरハハ साय है, और हमको पता है कि जो होगा, वो नयाएं सी मिलेगा, जो जो सही होगा, उसके साथ नयाएं जरूर होगा, तो हम बिल्कुल को जाएंगे, हम खोर्ट का सहारा लेगें, ताकि तुझे लिया हैं लिए. बहुत रुए उठी जुने के लिए, औरNSम धोनी की टीम से भी उनका पक्स जानेंगे, जो लिगल है, उनके तुझे वकी बैशे लेड़ी जानेंगे, जो आप आपने भी कआपने पैसे लेने तो तौमाम जो गानूनी पेचित की आपार पेचित जिए हे हैं बहुत रुद् झाल झाल